Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा बहुत ही सिंपल सा एक Collar Neck Design। इसे roundcollar नेक भी बोला जाता है और बहुत आसानी से ये जो कॉलर नेक है आप बना सकते हो इस वीडियो को देखने के बाद। और दोस्तों मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आप सिलाई सीखने के शौकीन हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ये शानदार सा कॉलर डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स, जब भी कभी आपने इस तरह का कॉलर बनाना हो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आप देख सकते हो इसकी कटिंग ऑलरेडी सूट की मैंने कर रखी है। अब पहले इसमें हम गले की कटिंग करेंगे। किस प्रकार से गले की कटिंग करनी है एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। पीछे का पार्ट हम अब हमेशा आधा इंच बड़ाई काटते हैं, सूट चाहे कॉलर वाला हो या फिर बिना कॉलर का हो। अब आपको क्या करना है, आपको उठाना है पहले फ्रंट वाला पार्ट। ये देखिए, ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसको उठाएं और यहाँ से आपको जो दूरी रखनी है दोस्तों वो रखनी है। ये देखिए, आप देख सकते हो मैं कितना निशान लगा रहा हूँ, मैं लगा रहा हूँ पौने तीन इंच पे। ये देखिए, एक मीडियम साइज़ के लिए पौने तीन इंच की जो लंबाई और पौने तीन इंच की ये जो है चौड़ाई आपको रखनी है। देखिए बिल्कुल इस प्रकार से एक निशान लगा लें, पौने तीन इंच चौड़ाई, पौने तीन इंच लंबाई। लेकिन अगर किसी की गर्दन का साइज़ ज़्यादा हैवी है यानी ज़्यादा बड़ी गर्दन हो तो उसमें आप इसको थोड़ा बड़ा भी कर सकते हो, तीन इंच भी कर सकते हो। इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे बिल्कुल आसानी से इस प्रकार से गोलाई दे देनी है। देखिए ये बिल्कुल गोल कर लें, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्या करना है, इसमें जो नीचे गला बनाना हमने, यहाँ से ये जो हमने निशान लगाया पौने तीन इंच का, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक निशान लगाना आपको पाँच इंच का। ये देखें, ये पाँच इंच पे एक मैंने निशान लगा दिया और इस जगह से आपको इसमें देनी है गोलाई, ये देखें, और इस गोलाई को जाके मिलाना है अपने ऊपर। ये देखें, याद रखें यहाँ से जो बीच की दूरी है वो आपको रखनी है आधा इंच। ये देखें, लेकिन दोस्तों ये जो गला है केवल आपको कहाँ काटना है, सिर्फ ऊपर ऊपर काटना है। देखें इस प्रकार से, नीचे जो है आपको कटिंग नहीं करनी क्योंकि नीचे का जो गला बनेगा वो बुकरम पे बनेगा। ये केवल मैंने आपको समझाने के लिए बताया है। अब आगे की पार्ट की कटिंग करने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको उठाना है पीछे वाला हिस्सा है। देखें तो पीछे वाले हिस्से की कटिंग आपको कैसे करनी है, ये देखें यहाँ से जो दूरी लेनी है वो लेनी है पौने तीन इंच, क्योंकि आगे से पौने तीन इंच और पीछे से पौने तीन इंच रखेंगे। लेकिन यहाँ से जो गहराई रखनी है वो रखनी है सिर्फ और सिर्फ एक इंच। ये देखें बिल्कुल सीधा इसको लेकर आएँ और यहाँ पर आप इस प्रकार से गोलाई कर दें। आगे और पीछे दोस्तों जो गले की कटिंग है वो मैंने कपड़े पे कर ली है, लेकिन जो मेन गला है इसका वो यहाँ पर कटेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है एक बुकरम का छोटा सा टुकड़ा, ये ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, पाँच इंच का एक निशान लगा लें पहले। ये देखिए, ये पाँच इंच का एक निशान सीधा इधर लगा दिया, एक इधर लगा दिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो पाँच इंच का बीच का जो डिस्टेंस है टोटल इसका, यहाँ पर आपको देनी है गले की शेप इस प्रकार से। आप देख सकते हो गले की जो शेप मैंने दी है, यहाँ से बीच का जो डिस्टेंस रखा है मैंने वो सिर्फ और सिर्फ आधा इंच ही रखा है। अब दोस्तों गले की कटिंग किस प्रकार से होगी ये देखें।
आप देख सकते हो ये जो गला है, गले की कटिंग मैंने कर ली है, लेकिन ऊपर नीचे दोनों जगह से ये बंद है। तो आपको क्या करना है, एक जगह इसको खोलना है, इस प्रकार से इसको खोलें। ये ये देखिए, बस आपको कट लगाना है। वो कट लगाने के बाद गला आपका इस प्रकार से खुल जाएगा, आप देख सकते हो। और आपको हल्का सा इधर से और इसकी कटिंग करनी है। ये देखिए, हल्की सी कटिंग करनी है बस, ये देखें। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है इसका जो गला है ये मैंने कटिंग कर ली है बुकरम के ऊपर। अब दोस्तों इस गले को पहले कपड़े पे जमाएंगे। कपड़े पे जमाने के बाद इस गले को हमने फ्रंट वाले पार्ट में बनाना है। तो उसके बाद इसका अगला प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो मैंने गले की कटिंग करी थी, इस गले को मैंने इस प्रकार से इसको जमा लिया है मैंने, जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं। और ये देखिए यहाँ से जो मार्जिन है हमारे पास, ये थोड़ा सा इसका मार्जिन रखना है सिलाई लगाने के लिए, जैसे इसमें मैंने रखा है, आप देख सकते हो। अगर ये मार्जिन आप नहीं रखोगे तो सिलाई नहीं लग पाएगी। अब इस प्रकार से गले को जमाने के बाद आपको क्या करना है, जो भी आपका सूट है, सूट का फ्रंट वाला पार्ट उठाएं, ये देखिए, और इस गले को बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर रखना है आपको इस प्रकार से, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में रखते हुए यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है आपको, और इस सिलाई को इधर से आपको निकाल देना है। याद रहे सिलाई आपको बुकरम के ऊपर नहीं लगानी, सिलाई आपको बिल्कुल किनारे पर लगानी है। तो फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद अब जितना भी अंदर का ये मार्जिन है सारे को आपने कट करना है। ये देखिए सिर्फ और सिर्फ आपको आधा इंच के करीब ही मार्जिन रखना है, बाकी सारे मार्जिन को कट कर दें। और यहाँ पर आपको इस प्रकार से कट लगाना होगा गले की अच्छी शेप के लिए। ये देखिए अगर आप इस कट नहीं लगाओगे तो यहाँ पर शेप नहीं बन पाएगी। हल्का हल्का कट आप इधर भी लगा दें, जहाँ पर हल्की सी ये गोलाई है, ये गोलाई वाली जगह पे आपको कट लगाना है। ये देखें अब फ्रेंड्स कट लगाने के बाद ये जो गला है हमारा तैयार है। ये बुकरम वाला पार्ट अंदर की तरफ चला जाएगा इस प्रकार से, आप देख सकते हैं। ये देखें इसको मैं अंदर कर लेता हूँ। ये बुकरम वाला जो पार्ट है अंदर की तरफ चला गया है और गला हमारा रेडी है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लगानी है कच्ची सिलाई इस बुकरम वाले पार्ट को बैठाने के लिए। ये देखिए इस प्रकार से लगा लें। इस कच्ची सिलाई को बाद में हम उधेड़ लेंगे जब इसकी तुरपाई करेंगे। फ्रेंड्स कच्ची सिलाई मैंने लगा ली है। कच्ची सिलाई लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको उठाना है पीछे वाला पार्ट। ये देखिए ये जो पीछे वाला हिस्सा है, अब इसकी हम तीरे की सिलाई को लगाएंगे इस प्रकार से। ये देखिए तीरे की सिलाई लगा लें, बहुत आसानी से तीरे की सिलाई लग जाएगी। ये देखिए यहाँ से इसको पकड़े बिल्कुल बराबर और सीधी सिलाई इधर लगा दें और सीधी सिलाई आपको इधर लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स तीरे की सिलाई लगाने के बाद अब इसका जो मेन काम है वो है इसकी बैन पट्टी। बैन पट्टी दोस्तों जो इसकी कटेगी आप देखते हो, गला देखें पहले आप, गला बिल्कुल राउंड में है, यानी कि इधर से बिल्कुल गोलाई आ रही है, पीछे से इसकी बिल्कुल गोल है। तो अब जो बैन पट्टी है वो भी गोलाई में ही कटेगी। आज की वीडियो में आपको बैन पट्टी काटने का बहुत आसान तरीका मिल जाएगा किस प्रकार से बैन पट्टी काटी जाती है। सबसे पहले आप इसे इस प्रकार से पकड़ लें, ये देखें इसको यूँ पकड़ना बिल्कुल बराबर। और अब देखें इंची टेप से ये जो इसकी टोटल दूरी कितनी आ रही है, कितनी बड़ी इसके अंदर बैन लगेगी। इसको यूँ पकड़ें और इस प्रकार से इंची टेप से देखें, इसको यूँ पकड़ा, ठीक है, इधर से बिल्कुल बराबर रखें इंची टेप को, और यहाँ से इस प्रकार से गोलाई से नापते हुए देखें कितनी बड़ी बैन इसके अंदर लगेगी। तो टोटल दोस्तों जो बैन आ रही है इसकी आप देख सकते हो कितनी बन रही है, ये आ रही है सवा आठ इंच, ठीक है, ये सवा आठ आ रही है। सवा आठ और सवा आठ कितने होते हैं, साढ़े सोलह, यानी कि साढ़े सोलह इंच की इसकी बैन कंप्लीट बनेगी। अब दोस्तों बैन जो उसकी हमने बनानी है वो हम बनाएंगे पेस्टिंग पर। अच्छी फिनिशिंग के लिए पेस्टिंग आप यूज़ करें, वैसे आप बुकरम से भी बना सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से इसकी बैन की कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स आप देखते हो ये है मेरे पास पेस्टिंग, ठीक है, और पेस्टिंग का मतलब ये होता है कि इसमें एक तरफ शाइनिंग होती है और इसे हम बैन को कटिंग जब करेंगे उसके बाद प्रेस इसको अच्छी तरह चिपकाएंगे। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले एक चौड़ा कपड़ा ले लें, ये पेस्टिंग का लगभग चार इंच चौड़ा, इसको इस प्रकार से डबल कर लें। डबल करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको सीधा एक इस प्रकार से स्केल लेना है और एक निशान लगा लेना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से जो दूरी लेनी है ये वाली, ये दूरी आपको लेनी है ढाई इंच, ठीक है, ये ढाई इंच पे एक सीधा निशान लगा लें। और अब आपको जो पेस्टिंग काटने का फार्मूला, जो तरीका ये है, क्योंकि दोस्तों पीछे जब हमने कटिंग करी थी आगे पीछे की, तो यहाँ से पौने तीन इंच की दूरी ली थी, तो पौने तीन इंच तक तो बिल्कुल सीधा है। और इसके बाद आपको इसमें जाके इसको गोलाई में मिलाना है। ये देखिए इस प्रकार से पौने तीन इंच तक बिल्कुल सीधा आना है और इसके बाद इस निशान को जाके आपको इधर मिलाना है गोलाई में। लेकिन कितना मिलाना है उसके लिए आपको यहाँ से नापना पड़ेगा सवा आठ इंच। ये देखिए ये सवा आठ इंच है और इंची टेप को भी इसी प्रकार से गोलाई में रखें और सवा आठ इंच आप देखें कहाँ पर आ रहा है, सवा आठ इंच। दोस्तों ये देखिए बिल्कुल इसी जगह पर आ रहा है जो मैंने अंदाजे से निशान लगाया था। तो यहाँ पर सवा आठ इंच इसकी जो है बैन आ रही है। अब दोस्तों बात करेंगे बैन की गोलाई की। गोलाई मैंने आपको बता दी है। टोटल वैसे बैन कोई एक इंच लगाता है, कोई सवा इंच लगाता है, कोई डेढ़ इंच भी लगाता है। तो दोस्तों आज मैं इसमें बैन लगाऊंगा सवा इंच चौड़ी, ये देखें, और इस प्रकार से सवा इंच पे सीधा सीधा निशान लगा लें इसी गोलाई के हिसाब से। ये देखें ये आ रहा है सवा इंच इस प्रकार से। अब ये जो मैंने निशान लगाए इन निशानों को आपस में मिला लें इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स ये देखिए बैन जो है इस प्रकार से मैंने मार्किंग कर ली है। अब इस मार्किंग में मैं करूँगा कटिंग। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देखते हो बैन की जो कटिंग मैंने कर ली है, लेकिन इस जगह से आपको क्या करना है, इस जगह से आपको हल्की सी इधर देनी है गोलाई इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से जो बैन है हमारी बिल्कुल आसानी से मैंने काट ली है, आप इसे देख सकते हो। बैन की कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, एकदम से बैन को लगाना नहीं है। पहले इस बैन को आपने इस प्रकार से नापना है। कहीं कई बार क्या होता है छोटी बड़ी भी गलती से कट जाए तो आप ऐसा ना हो कि पहले इसको चिपका लें और बाद में ये बैन आपकी छोटी है फिर बड़ी पड़ जाए। ये इसका जो सेंटर पॉइंट है आप देख सकते हो ये वाला, ठीक है, और इसे इस प्रकार से रखें। यहाँ से एक बार चेक कर लें ये पूरी आ भी रही है या नहीं आ रही। ये देखें इस प्रकार से यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका सेंटर मिलना चाहिए। ये इसका सेंटर पॉइंट है, आप देख सकते हो ये, और इसे इस प्रकार से चेक कर लें।
तो फ्रेंड्स आप देखते हो बिल्कुल बराबर इसके है। अब इसको हम चिपकाएंगे प्रेस के साथ कपड़े पे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बैन को मैंने अच्छी तरह से प्रेस के साथ इस प्रकार से चिपका लिया है। इसको अच्छी तरह चिपकाने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, ये देखिए एक तो है गुलाई वाला हिस्सा और एक है कम गुलाई वाला हिस्सा। ये जो कम गुलाई वाला हिस्सा है इधर से आपको प्रेस को इस प्रकार से इसके कपड़े को साथ फोल्ड करते जाना है, ये देखें। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से प्रेस से इधर से फोल्ड करने के बाद अब आपको एक दूसरा कपड़ा लेना है और इस कपड़े के ऊपर इस बैन को इस प्रकार से रखना है। अब आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी इस जगह से, ये देखिए यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। सिलाई लगाते समय याद रखना है सिलाई आपकी पेस्टिंग के ऊपर ना हो, बिल्कुल किनारे किनारे पे बिल्कुल जड़ में सिलाई हो और इधर ला के सिलाई को आपको ख़त्म करना है। ये सिलाई लगा के दिखाता हूँ। फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद अब आपको चारों तरफ से इसमें मार्जिन काटना है आधा इंच का रखते हुए। ये देखें ये सिर्फ आधा इंच ही आपको मार्जिन रखना है, बाकी चारों तरफ से इसकी कटिंग कर दें। इसके बाद दोस्तों ये जो गुलाई वाली जगह है यहाँ पर कट लगाएं अच्छी शेप के लिए। और आपको क्या करना है इस प्रकार से अब इसको कर लेना है सीधा। ये देखें इसको मैंने सीधा कर लिया है और सीधा करने के बाद आपको इस कपड़े पे थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लेना है। और इस प्रकार से ये जो कपड़ा है आपका अंदर की तरफ चला जाएगा। आप देख सकते हो बैन हमारी लगभग कंप्लीट है। अब इस बैन को लगाना कैसे है जो कि बहुत ही आसान है। तो ये देखिए दोस्तों जैसे कि आपको पता है ये हमारा गला है, ठीक है, और ये जो बैन है इसकी वो कुछ इस प्रकार से आएगी। देखें सूट को इस प्रकार से रख लिया मैंने और जो बैन है हमारी इस तरह से आएगी। तो अब इस तरह से बैन को लगाने के लिए आपको क्या करना है, ये देखिए आप ये जो राइट वाला पल्ला है इधर से इसको उठाएं और इस बैन को अंदर की तरफ रखते हुए ये देखें यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है इस जगह से। और ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन में लिया था इतना ही मार्जिन लेते हुए यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करें। और ये बैन किस प्रकार से लगानी है आइए चलते हैं मशीन पर। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाते समय बस एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, आपको कपड़ा कोई सा भी नहीं खींचना, ना तो नीचे वाला खींचना है ना ऊपर वाला खींचना है, बिल्कुल आराम आराम से सिलाई लगाएं। आप देख सकते हो बैन हमारी पूरी कंप्लीट यहाँ तक आ चुकी है और यहाँ पर आपको इस प्रकार से सिलाई मार्जिन को रखते हुए अंदर की तरफ ये सिलाई आपको कंप्लीट करनी है। तो फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब ये जो बैन है आपकी इस प्रकार से जितना भी मार्जिन है सारा का सारा अंदर की तरफ चला जाएगा, आप देख सकते हो इस प्रकार से। और आपको यहीं से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। देखें मार्जिन को अंदर करते हुए ये सारा मार्जिन है जो भी ये सारी के सारा जो धागे वगैरह सब आपको अंदर की तरफ इसको ठूस देना है, ठीक है। और यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है, सिर्फ एक सिलाई लगाएंगे यहाँ पर, ये देखें, और यहाँ से आपको इस प्रकार से सिलाई स्टार्ट करनी है, बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगाएं मार्जिन को अंदर करते हुए।
तो फ्रेंड्स, बैन मैंने लगा ली है और बैन लगाने के बाद आप इसका लुक देख सकते हो, बिल्कुल शानदार तरीके से बैन लग चुकी है। अभी इसमें दोस्तों सिर्फ दो काम रह गए हैं। एक तो ये जो गला है, गले में हम यहाँ पे करेंगे इसमें तुरपाई, और तुरपाई के बाद दोस्तों अभी इसमें मैंने प्रेस भी नहीं करी है। प्रेस करने के बाद बहुत ही शानदार इसका लुक आ जाएगा। आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हो, अंदर से बाहर से हर जगह से बिल्कुल शानदार तरीके से ये बैन आसानी से आप लगा सकते हो। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको एक बहुत ही सिंपल से गले में बैन लगाने का तरीका बताया। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.